दूप ने राम जी थे वह दोर तो आपने दिख्खा ही है उस में तो थे मैं साथ तो उस में तो बताते हैं कि दिन में तो दो तिन तिन भी पार के हैं हाँ हाँ कोई कही बहुत चार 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 बहुत अफ़ीना यहां यहां जोफा तार्जम था मेरे घरमा कुछ थाक हो नहीं को धर वो दे बनने के बाद बनने के बाद को एकिसी ने मेरी यह ऊस्तरै के सामान सुमून की है कर देकर कर देकरत्र इंस ने तर माशा राम सिंक कोड़ Давайте अप आर गया माई किया रहा हूं तो जब आप मिला करते तो रहा झाल हुब कि अधिकी डिवरमन ने बड़ते कि दूकता हो रहा तो आपने भाषन में कहा था अपके आमने पस्वों को डंगर ढोर को बिखते हुए देखा है देखा है लेकिन ये ऐसा भी होता है कि यहाँ पर को MLA भी बिखते हैं उनका परिच्चे बहुत बड़ा है हर्याना के गठन के साथ ही दादरी के जो पहले विधायक थे गणपतराई जी बने थे 1967 में ये विधायक बने, 1968 में ये विधायक बने और 1922 में ये दादरी के विधायक बने तीन बार ये विधायक बने और तीनों बार ही इनके सामने जो एक सक्स थे हरनाम सिंग जी तीन नो बार इन्होंने हरनाम सिंग जी को हराया और इनकी वज़े से हरनाम सिंग जी का कभी अमेले बनने का सपना पूरा नहीं हो पाया इन्होंने पंड़ुत भगोध्याल सर्मा को भी नजदीक से देखा है बाकी कई मुख्य मंतरियों की राजनिती भी देखी है आज हम अंकल जी से पूछेंगे कि यह जो राजनितीक सफर है इनका कैसा रहा है नमस्कार अंकल जी तो अंकल जी से आप तो जैसे गरीब परिवार सही थे तो क्या मन नहीं करता था कि पैसे आ रहे हैं तो यार ले लेना है कैसे रोकते था खुदको अ हो रोकता कि मरे मन माए को नहीं आघाओ था की जिए पैसे की दो कियाओ है रही थाई खरी तो आपनी पहली गाड़ी कब खरीदी मैं न में तो फिर एच्पासम मेंबर था नहीं? आप हेच्पास yang के मेंबर बने कब बने का इवड़ों है मैं 84 में तो आ दसे से जिर वर यह जानी सिर्फानी स्वारी कि के शीच मेंवंि नोकरीया देते थे आप लोग? मैं आप बात देख करके और जो वैसे सारी क्वालिफिकेशन फुल्फिल करता है फिर दंकाया है इंटर्व्यू मैं पी तो उसको बना देता था और ना बना हो चाहिए लेकिन मेरी बात मानते थे सारी अच्छा क्योंकि उनको पता था कि आप पैसे वैसे लेते हैं उस समय चल थाग नहीं सकता था लेकिन मेरे लिए नहीं सकता था लेकिन मेरे लिए नहीं सकता अब पैसे नहीं लिए आपने करूँ ना मैंने लिए मेरे उपर कोई महर्मानी कर गया कोई यो यो धर गया या यह सोफा धर गया मत फक्र आजमी था मेरे गरमत कुछ थाए को नहीं को धर कर गया उतर बनने के बाद कुए किसी ने मेरी यह सवामान सुमोन सुमान की कर दी तो करा कर दी तो पर दी तो ने तो नहीं लगा गया. भाई इवा आएं और गरबी मैं कैसे रहो कि देखे आप या कवी हे पंखा लगा है इतना ये अगल ?" प्रेम ता भी वह अब भी देखे जाए मेरे को पतान के के देजाए रोग है अच्छा हाँ खूब देखे जाते हैं अब भी अच्छा अंकल जैसे राजनीती में बाबू जिगजविन राम है दलीत राजनीती में उनसे बड़ा नाम सायद को इंदुस्तान में कभी हुआ नहीं तो वो किस तरह की राजनीती करते थे दलीतों को लेके और उनके क्या नियम कानून थे उनके अपने तो खूजविन का तो रोब था बात यह नहीं और वो स्वतंतरता सेनानी थे और दलीतों के मसिया थे खफी मजबूत में बड़े परभावा वाले थे मेरे चुनाओं में आये थे यहां पर भी अच्छो तो चुनाओं में आने का कोई चितना उंदा कुछ नहीं लेते तो कुछ नहीं को एक बात ही नहीं पैसे की क्या वह तो आपना मतलब पार्टी की तरफ से आया करते पार्टी और मंतरी होते थे बड़े अच्छे उसके तो उन लेंगे पैसे का वह लोब ल कोई कई बार चार चार बार आपने तीन वार राम सिंग को रा दिया अप आर गया मैं के रहा हूं तो वो जब आप मिला करते तो कैसे बड़े आतरा या बहुत नहीं बहुत तू किता आगया थो रहा आच्छा वो आप जो बजरुक तो था है वो सन बावन का मिले बने बना आपने आल सिंग और वो दोनों कि न दल बद लया थो सन बावन में यह बन तो गए थे कांग्रेस से सन बावन में और फिर वो पैप्स हुए अगरती थी उन दिनों में यह चले गया काली दल में अच्छा वो कलंक ऐसा लगया पब्लिक ने इतना यानि उसमें दल बदल को अच्छा नहीं मनते थे बहुत बुरा मानते थे और नहरुजी आये थे शंचमवन में उरे जब शंचमवन में वह वे न मध्यावदी चुनाओ एप्सू के तो नहरुजी आये थे जिसे नहर का उद्गाटन के अगादार चिला करके गये थे तो उन्हों ने कहा था इतनी भारी पबलिक जुड़ी हुई थी उट्टों के उपर आये हुए हैं जी कहां पे जनसबाती दादरी में दादरी में आती जी अच्छा उन्टों पर आदी में आये थे उनको देखने हाँ जलता सुनने के लिए और नहरुजी ने उस आपने भाशन में कहा था हम के हमने लिखते हैं चाहा उनके बारे में काया हा निहाल सिंग के बारे में और उसके तब तो आप पॉलिटिक्स में थे नहीं माद बाड़े वैसे सुनने गए थे उनको यह देखो जर्मस तो पैदाएशी होते हैं मतों आप मानते हो क्या विदायक बनने के पैदाशी थे आपने लेकिन यह तो खुदर्ती तोर से स्वभाव होता है तो यह था ऐसा दोके गए तो आपने राजनिती चोड़ी कभ अंकर चोड़ तो चोड़ रखी एक तो उमर ज्यादा होगी और फेर मेरा वैसे भी रूची नहीं रही इसके अपने आप मलब जो स्तेंतर वाला चुनाव बहारे हैं उसके बाद तो खुब रहा हैं राजनिती में रही राजनिती में क्या ती तीन साल तक तो मैं एचसीबी का मेंबर बनाया रख़ए इनों देखो मैं विरोदी लड़या पार्टी के खिलाफ लड़या और सब खिलाफ रहा हुँमे तब भी हच्पीसे के मेंबर सिराल बने हों चाहिए उमपरका चोटाला जी देविलाल जी या मनार सिदाज कोई भी मास्टर जी भी हाला कि मैं तो इनको हिलाफ लड़ा था लेकिन मास्टर हुकम सिंग जी के दिल में कभी मेरे बारे में वो कैसे वेकती थे मास्टर हुकम सिंग बड़ी आदमी था पैसे के बावजूद भी हमारे दिल में कोई बात नहीं था हम तो ऐसी नसल के आदमी थे पैस जानी पुराने उसके नफरत हो रही है तो अब वाली नसल के बारे में क्या कहोगे जो राजनीति की अब नसल आई हुए है इसके बारे में आप सब कुछ भी कह सकते हो आप कह दो मैं के को मुझा कोई भी कह दिया कैसी नसल लगी क्या नसल लगी अब तो सब का देख यह तो यह तो यह तो बिजनेस बना रिख है पश्यासत का एक बार में ले बन जाओ उसका पीडियों तक का वो बना लेते हैं जुगाड अब कि कभी तम तो यानी तरह पास तो खतम है नही आई इनोंने तो मैं तो कुछ भी कर सकूंँ था हुआ कितनी दोलती खटी करे लिकैना कुछ कर लिया हो लेकिन नहीं नहीं हो यह तरह परमात्मा ने बका इस बात के सुक्र बुजारत है कि आपको वैसी बहुत दे दिया परमात्मा देर लग रहा है यह भी को यू सो चने भी इसने नियू कर दो कुछ नहीं कर सकता मेरा कोई भरमात्मा का मेरे साथ डारेक्ट करनेक्शन है वो तो है सब कुछ आप अभी फिट हो कितनी उमर होगे आपकी मैं 86 का वो है तो यह कैसे फिटनेस कैसे मैंटेन कर रखी क्या है मैं सुबह उठता हूं तीन बजे तीन बज लिटपरति के कर्म जो है करते हैं वो करता हूं फिर मैं तीन गंटे योग करता हूं तो बाबा राम देव से पहले के योगी हो यह किये तो काल के जो रहे हैं पहले आचारी बगवान देव या करते थे यह जज़र गुरकुल वाले थे उनका प्रचार था यहां पर योग यहां प्रणायाम करता हूं अब मैं बैठ ही गया था यह तो यहां प्रणायाम करता हूं तो दूसरे लोग में चले जाते हो बस पता है ने कुन से लोग में तो यह किस ने सिखाया आपको विपस्णा विपस्णा तो हमारे ग्वेंकाजी होते थे वो म्यामार से सीख करके आए थे वहां थी विपस्णा तो आपने अभी चर्खे वर्खे रख रखे हैं अलब पुरानी चीजों से मोह है आपका मेरे घर में एक तो यह चर्खा है और जितनी भी पुरानी चीजें दूद बिलोनी एरनी और वो जो भी कुछ होए अगरता है वो सारी चीज़ चक्की सब कुछ है चक्की दो दो चक्की है जी हमारी श्री मतीजी जो है यह सब अपने हाथ से किया अगर अब भी उब है अब भी हैं आपकी श्रीमत्यजी अटी जी हैं फिट है वोगी उनको भी सिखा रखे द्यान दुन आपने उनको करवाया था कौर्स लेकिन वह जो है ने वो उसमें जारा चली को नहीं है करके कामों में दान जाए अपने सारे परिवार को विपस्वना करवाई शिखाया था चलो बहुत बढ़िया लगा अंकल आपसे बात करके और आप बहुत अच्छे आदमी हो भगवान आपकी उमर लंबी करें आपने सुना होगा अंकल जी की बातचीत आप इनसे स्वाल जवाब करना चाहते हैं तो कमेंट करें और इनकी बातचीत को सेर करें ये वो दोर के राजनिता है जब राजनिती पैसा कमाने का रास्ता नहीं हुआ करती थी बसों में जाते थे बसों में आते थे घर सिंपल थे पंखे तक इनके गरों में नहीं होते थे लेकिन आज एक आज के दोर की राजनीती है एक इनकी राजनीती थी तो इनके बारे में आप कुछ कहना चाहते हैं तो जरूर कमेंट करें दोस्तों मिलते रहिए ऐसे ही राजनीताओं से आपको मिलवाते रहेंगे नमस्कार नमस्का झालनू